नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही मजेदार डिस्कशन करने वाले हैं Myanmar से जुड़ा हुआ। थोड़ा सा सजेस्टिव डिस्कशन है ये, फॉरेन पॉलिसी का ये आर्टिकल है जहां पे आर्गुमेंट ये दिया गया है कि द क्वाड, यानी कि जो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है चार देशों के बीच, it can end the crisis in Myanmar. तो हम लोग यहां पे एक व्यापक विश्लेषण करेंगे कि क्या क्वाड के पास क्षमता है कि वो Myanmar में जो क्राइसिस चल रहा है, यानी कि Myanmar में जो military coup हुआ है, वहां, वहां से डेमोक्रेसी हट गई है, अब वहां पे मिलिट्री रूल चल रहा है, क्या इसको खत्म कर पाएंगे? आप यहां पे देख सकते हो कि experts are actually overlooking the powerful influence of New Delhi and Tokyo, यानी कि इंडिया और जापान का काफी हद तक यहां पे रोल हो सकता है। तो इसके ऊपर हम लोग देखेंगे क्या रोल हो सकता है, क्या क्वाड कर सकता है, और सबसे बड़ा सवाल क्यों क्वाड को करना चाहिए और वो करेंगे या नहीं आगे चल के। चलिए इसके ऊपर हम लोग एक डिस्कशन करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. अगर आपको कोई सवाल है, कोई डाउट है, आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। Please do not send hi hello, ask your questions, I do reply on Saturdays and Sundays. अब इसके अलावा अगर आप सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं फॉर UPSC, जो आईएएस और आईपीएस में भर्ती दिलाती है, तो हमारे पास स्मार्ट कोर्स है आपके लिए, जो Prelims और मेंस दोनों के लिए कंटेंट हमारे पास है। Prelims की Test Series चल रही है, ऑलरेडी नोटिफिकेशन आ चुकी है, आखिरी डेट खत्म हो चुकी है। मैं आशा करता हूं कि आपने फॉर्म भरा है, तो please go through the website और download the app for more information and do not forget to subscribe to study IQ. चलिए बात करते हैं। खबर आपको पता है, हम लोगों ने इसके ऊपर डिस्कशन की थी पहले कि Myanmar में एक coup है, military coup है, जहां पे आंग सान सू की की नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी जो उनकी पार्टी है थी रूल में, उनको डिपोज कर दिया, आंग सान सू की को डिटेन किया मिलिट्री ने, और मिलिट्री ने पूरा कंट्रोल ले लिया। अब ये कब हुआ था? ये हुआ था फरवरी 1 2021 को, और तब से लेके अब क्या चल रहा है देखिए। अगर हम लोग बात करें, अभी भी सिचुएशन कुछ अच्छी नहीं हुई है। इनफैक्ट वहां पे एक सिविल अनरेस्ट बना हुआ है, क्योंकि बहुत से लोग डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं, वहां पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं मिलिट्री रूल के खिलाफ। लेकिन Myanmar की जो मिलिट्री है, जिसको टटमडो कहते हैं, उन्होंने military coup करके फिर और भी अपनी पावर्स उन्होंने बढ़ा दी है। अगर हम लोग बात करें, प्रोटेस्ट तो हो रही है, protest is growing by the day, पिछले एक महीने से ज्यादा हो चुका है अभी कि प्रोटेस्ट जारी है। लेकिन Myanmar की मिलिट्री, जो मैंने कहा आपको कि तटमडो, उन्होंने और भी ज्यादा वायलेंस से डेमोन्स्ट्रेटर्स को क्वेल करने की कोशिश की है, डेमोन्स्ट्रेशंस को क्वेल करने की कोशिश की है, यानी कि military is ruling now with the iron hand. अब इसके ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी का रिस्पॉन्स क्या रहा है? देखिए मिक्स्ड रहा है। इनफैक्ट मैं कह सकता हूं कि काफी हद तक लिमिटेड रहा है यहाँ पे कि किसी ने Myanmar को कुछ सैंक्शन नहीं किया है, बहुत ज्यादा हार्श स्टेटमेंट्स नहीं आए, ऑल्दो बहुत से लोगों ने क्रिटिसाइज जरूर किया। इनफैक्ट यूनाइटेड स्टेट्स से एक बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट स्टेटमेंट आया था कि उन्होंने कहा कि वापस Myanmar में डेमोक्रेसी सेट होनी चाहिए, मिलिट्री को पीछे हट जाना चाहिए। लेकिन इसके अलावा ज्यादा कुछ नहीं हो रहा, यानी कि इंटरनेशनल कम्युनिटी की क्या कोई रोल नहीं है कि वो Myanmar में जो भी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो चुका है, जिसमें प्रोटेस्ट चल रही है, डेमोन्स्ट्रेटर्स है, उनके खिलाफ military पुलिस एक्शन ले रही है, यानी कि वायलेंस यूज कर रही है, क्या रोल नहीं बनता है? देखिए रोल जरूर बनता है इंटरनेशनल प्लेयर्स का। तो इसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं एक अपॉर्चुनिटी की। अपॉर्चुनिटी किसके पास? देखिए अगर हमें सिविलियन गवर्नमेंट यानी कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट सेटअप करनी है वापस Myanmar में, उनकी जो तटमडो है यानी कि military को बैक डाउन करना है, तो दोनों के बीच कोई कुछ कॉम्प्रोमाइज होना चाहिए और एक सिविलियन सरकार वहां पे आनी चाहिए। तो इसके लिए इमेजिनेटिव रिस्पॉन्स चाहिए अब्रॉड से, यानी कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उनका एक रोल जरूर बनता है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर बनती है कि यहाँ पे एक रोल अदा करे, राइट। अब यहाँ पे मौका है क्वाड के पास, राइट। क्वाड जिसकी एक बेसिक प्रिंसिपल ये है कि वो लिबरलिज्म और डेमोक्रेटिक वैल्यूज को प्रमोट करते हैं। देखिए जो इंडो पैसिफिक में क्वाड की डेवलपमेंट हुई उसके उसमें कौन मेंबर्स है? हम जानते हैं कि उसमें इंडिया है, यूनाइटेड स्टेट्स है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है। और अगर चारों कंट्रीज को देखें, चारों कंट्रीज डेमोक्रेसी से, चारों कंट्रीज लिबरलिज्म को और डेमोक्रेटिक वैल्यूज को प्रमोट करते हैं। तो इसीलिए इनके पास एक अपॉर्चुनिटी है अभी कि वो अपने लिबरल और डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स को Myanmar में दिखाए और Myanmar में एक कॉम्प्रोमाइज या कुछ सम सॉर्ट ऑफ अंडरस्टैंडिंग लिया है जिससे कि military वहां पे पीछे चली जाए और वापस सिविलियन या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आ जाए, ताकि लोकतंत्र आ जाए Myanmar में। देखिए अब सवाल ये उठता है क्यों करे क्वाड? जैसे मैंने आपको बताया कि क्वाड का प्रिंसिपल है कि लिबरलिज्म और डेमोक्रेटिक वैल्यूज, ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करते हैं। अब इसके अलावा क्वाड की जो पहली मीटिंग हुई थी वहां पे क्वाड के लीडर्स ने इनंसिएट किया था क्लियरली कि हम जल्द से जल्द एक पीसफुल सॉल्यूशन ढूंढना चाहते हैं Myanmar में, वो हमारी एक टॉप प्रायोरिटी में है जरूर। अब इसके अलावा एक बहुत बड़ा रीजन क्या होगा कि क्वाड को यहाँ पे रोल प्ले करना चाहिए। देखिए जब भी हम लोग क्वाड की बात करते हैं, जब भी हम लोग इंडो पैसिफिक की बात करते हैं, एक स्टीरियोटाइपिंग जरूर हो चुका है। क्वाड की जब भी बात करते हैं उसको कहते हैं कि एशियन नेटो है, एंटी चाइना क्लब है, तो एंटी चाइना रेटोरिक अभी क्वाड के साथ जुड़ चुका है। लेकिन क्वाड ने या फिर क्वाड के जो देश हैं जो रिप्रेजेंट करते हैं उन्होंने क्लियरली कहा है कि एंटी चाइना नहीं है, ऐसे स्टीरियोटाइपिंग मत कीजिएगा। It is a more rule based organisation जो बेसिकली रूल ऑफ लॉ को प्रमोट करता है, freedom of sea, freedom of navigation को प्रमोट करता है, डेमोक्रेसी को, लिबरलिज्म को, ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करता है। इनफैक्ट जो पहली मीटिंग हुई थी क्वाड में उसके अंदर उनका एजेंडा भी काफी क्लियर था। उन्होंने प्रमोट किया है क्वाड वैक्सीन सप्लाई चेन को, जिसके बारे में हम लोगों ने बात की थी। इसके अलावा उन्होंने क्लाइमेट चेंज के बारे में बात की, नई टेक्नोलॉजीज किस तरह से डेवलप की जाए, किस तरह से शेयर की जाए, उसके ऊपर बात की गई। यानी कि क्वाड केवल एक एंटी चाइना क्लब नहीं है, एंटी चाइना रेटोरिक इसके साथ जोड़ दिया गया है, दूसरे एक्सपर्ट्स इसको, इसको जोड़ चुके हैं कि क्वाड एंटी चाइना है, राइट। केवल एंटी चाइना नहीं है, और भी बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है क्वाड, और ये दर्शा सकते हैं यहां पे अपना रोल अदा करके Myanmar में। अब इस सवाल का तो जवाब मिल गया है कि why they should help, it is very clear. अब सवाल ये उठता है कि can Quad help? Obviously Quad countries के पास काफी ज्यादा कैपेसिटी है, लेकिन अगर हम लोग थोड़ा सा क्लोजली देखें इन क्वाड कंट्रीज को, इनका रवैया Myanmar की तरफ कैसा है। अगर हम लोग बात करें चार कंट्रीज में दो कंट्रीज डिवाइडेड है, यानी कि यूएसए और ऑस्ट्रेलिया ने ऑलरेडी बहुत ही स्ट्रांगली कंडेम किया है coup को, तो ये दोनों ज्यादा हद तक military के साथ डील करने के लिए तैयार नहीं रहेंगे, क्योंकि इन, इनसे क्लियरली ये इंडिकेशन आ चुकी है कि military को पीछे हटना चाहिए और जो डेमोक्रेटिक फैक्शन है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, वो वहां पे सेटअप होनी चाहिए। लेकिन अगर हम लोग दो अन्य कंट्रीज की बात करें, देखिए इंडिया और जापान, उन्होंने थोड़े से माइल्डर स्टेटमेंट इशू किए थे, राइट, और इन्होंने थोड़ा कॉशियस अप्रोच फॉलो किया था। अब ये क्यों? क्योंकि इंडिया के भी और जापान के भी, दोनों के भी काफी ज्यादा रिलेशंस हैं Myanmar के साथ, and that is why they have gone for a milder statement. अब चलिए बात करते हैं कि कैसे ये लोग हेल्प कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें जापान के बारे में, देखिए पहले जापान के बारे में बात करते हैं, उसका बहुत बड़ा रोल है क्योंकि इंडिया से भी ज्यादा जापान के स्टेक्स है Myanmar में। देखिए जब से Myanmar में डेमोक्रेटिक सरकार आई है, नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी 2015 में आई थी, तब से लेकर जापान की स्ट्रेटेजी कुछ ऐसी रही है कि वो दोनों साइड के साथ डील करते हुए आ रहे हैं। ऑल्दो वहां पे डेमोक्रेसी थी, यानी कि आंग सान सू की की पार्टी थी, उनके साथ तो वो डील कर ही रहे हैं, लेकिन वो military यानी कि टटमाडो के साथ भी डील कर रहे हैं कंटिन्यूअसली। मैं आपको काफी उदाहरण दे सकता हूं यहाँ पे किस तरह जापान एक बैलेंसिंग एक्ट कर रहे हैं। देखिए 2017 में जब rohingya क्राइसिस पीक पे था, एस्केलेट हो चुका था, तो बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज ने अपना इन्वेस्टमेंट Myanmar से हटा लिया, लेकिन जापान ने वो नहीं किया। Japan continued to provide foreign aid. अब इसके अलावा जापान ने बहुत ही सक्सेसफुली नवंबर 2020 में एक डील भी ब्रोकर की थी। अब किसके बीच में? वो थी military, that is टटमाडो, और जो रिबेल अराकन आर्मी यानी कि rohingya की जो आर्मी है जो लड़ रही थी, अ, military, Myanmar military, उनके, उनके बीच में एक डील ब्रोकर की। किसने किया? जापान ने किया। अब इसके अलावा जापान का जो इनिशियल रिस्पॉन्स था वो तो काफी ही मेलो डाउन था। उन्होंने जो military coup हुआ उसको उन्होंने coup करके भी नहीं बताया। लेटर ऑन उन्होंने कंडेम जरूर किया क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर जरूर था, राइट। अब इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, पहले भी जापान के बहुत ज्यादा स्टेक्स है Myanmar में, उन्होंने Thilawa special economic zone develop किया है Myanmar के yangon रीजन को डेवलप करने के। तो बहुत सारे एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि अगर हम लोग जापान को और चाइना को देखें और उनकी इन्वॉल्वमेंट देखिए Myanmar में, तो जापान मोर और लेस मैचेस और इनफैक्ट ज्यादा भी हद तक वो इन्वॉल्व है Myanmar में इन कंपेयर टू चाइना। तो जापान के तो स्टेक्स है ही, तो जापान एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है and perhaps Japan should take the lead here. अब दूसरी बात हुई इंडिया की। देखिए इंडिया के ऊपर हम लोग बहुत डिस्कशन कर चुके हैं इंडिया और Myanmar का, और इंडिया एक लेसन सीख चुका है। देखिए इंडिया ने क्या किया, शुरुआत में तो उतनी क्रिटिकली इस coup को उन्होंने क्रिटिसाइज नहीं किया, राइट। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि इंडिया का अभी एक लॉन्ग हेल्ड पोजीशन है कि नॉन इंटरफेरेंस रहेगा हमारे दूसरे कंट्रीज के अफेयर्स में, राइट। अब इसके अलावा इंडिया ने ऑलरेडी कुछ ऐसा किया हुआ था 1988 में, जिसकी वजह से already we got our fingers burn. अब उसके बाद military और इंडिया के रिलेशन उतने अच्छे नहीं थे, और उस दौरान 1988 के बाद मैं कह सकता हूँ कि almost for 10 to 15 years Myanmar military went close towards China. तो इसलिए हम लोग गलती नहीं दोहरा रहे। इनफैक्ट अगर हम लोग रिसेंट टाइम्स की बात करें, जब से एक्ट ईस्ट पॉलिसी आई है मोदी एडमिनिस्ट्रेशन की, काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट आया है इंडिया और Myanmar के रिलेशंस में। हम लोग बहुत सारे उदाहरण दे सकते हैं, जैसे कि कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट ऑलरेडी चल रहा है, जिसमें काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट हो चुका है। India Myanmar Thailand trilateral highway है, जिसके अंदर काफी इन्वेस्टमेंट हो चुका है। इसके अलावा इंडिया ने Myanmar को वन बिलियन डॉलर का एक हेल्प प्रोवाइड किया हुआ है उनके इंटरनल प्रोसेस को डेवलप करने के लिए। देखिए, इलेक्टोरल प्रोसेस को, उनकी सर्विस डिलीवरी को रिवैम्प करने के लिए, उनको टेक्निकल और दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर असिस्टेंट देने के लिए in terms of education, health care etcetera, इसके अंदर इंडिया ने मदद की। यानी कि इंडिया के भी काफी ज्यादा स्टेक्स हैं Myanmar. अब इन दोनों चीजों से हम लोग क्या अंडरस्टैंड कर सकते हैं या फिर क्या कंक्लूड कर सकते हैं, मैं कह सकता हूं हमारा डिस्कशन इस चीज से कंक्लूड करेंगे कि देखिए, Quad should play a role first of all. और अगर हम लोग क्वाड की भी बात करें, उसके अंदर लीड किसे लेनी पड़ेगी? उसके अंदर लीड लेनी पड़ेगी इंडिया को और जापान को। इनफैक्ट एक एक्सलेंट ओपनिंग होगी क्वाड के लिए, ताकि वो एक बड़ा रोल प्ले करे एक कंट्री के कॉन्फ्लिक्ट में। अगर देखिए Myanmar में कुछ प्रॉब्लम चल रही है, दो गुट है वहां पे भी, यानी एक तरफ है military, एक तरफ है उनकी डेमोक्रेटिक फैक्शन, डेमोक्रेटिक पार्टीज, तो दोनों को बिठाकर एक अगर नेगोशिएशन कर दे, किसी तरह की सिविलियन गवर्नमेंट आ जाए बाय एक्सप्लेनिंग और understanding the military, it would be a win win situation for everybody. In fact इसके दो फायदे हैं, एक तो Myanmar में डेमोक्रेसी आ जाएगी जिससे इंडिया और जापान का औहदा बढ़ेगा, टोटल क्वाड, क्वाड का औहदा बढ़ेगा। इसके अलावा जो चाइना का इन्फ्लुएंस होगा वो काफी हद तक कम हो जाएगा Myanmar. तो it is a great check on China also. लेकिन सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने ये रह जाता है, मैंने आपको कहा था कि एक सजेस्टिव डिस्कशन होगा, सवाल हमारे सामने ये रहेगा कि will Quad capitalise on this particular opportunity? ये तो आने वाला समय ही बताएगा। तो let us wait and watch, will Quad play a better role in Myanmar and bring democracy there. इसके ऊपर कोई डेवलपमेंट आएगी तो हम आपको जल्द से लाएंगे study iq पर। That is it from my side. Thank you for watching. जय हिंद।